आज 30 जन्वरी को कांदी जी की पूर्निटी थी है और आज हमारे हाँ जैम्या मिलिया इसलामिया के बच्चे एक पीसफुल मार्च निकाल रहे थे उनकी याद में उसी बीच में फुली फैमिली हस्पिटल के पास फुलिस ने वैरिकेट लगाया वे था और वहां पे इनको रोका गया और कहीं से एक अन्नोन आथमी आया जिसने हाथ में पहले पिस्टॉल चमगाई और बहुत देर तक उसने दिखाई और उसके बाद हमारे एक बच्चे के बुली मार दी शादा अब फारुक के बुली ये लगी है बट मैं खुदागर शुकर पेंजती हूं कि उस और जिस समझदारी से उन्होंने ये वक्त गुजारा है और बिना किसी रिटैलियेशन के जो कि हमारी यूनिवरस्टी का में हम उनको यही सिखाते हैं कि चीजों को बरदाश्ट करो और गल्ट जिस तरह से इसको तरुके हैं हो लोग तो हम सबका सर बहुत उचा किया है मु सब्सक्राइब करेंगे और कोशिच करेंगे कि सबकुछ नॉर्मल रहे मैं ऐसे इस इंसिडेंट से हम सब हेल गये हैं क्योंकि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि पुलिस के सामने एक आदमी इतना इस तुल दिखाता फिरे और उसको को रोक नहीं सके यहां तक कि वो मार दे किसी आतमी को और उसके बाद उसको बड़ा उकूल यह पकड़ लिए तो इसलिए यह चीज हमारा भरोसा थोड़ा सा हिला रही है और मैं आशा करती हूँ कि अब यह ऐसा कोई इसलिएंट दुबारा कभी नहीं होगा हमारे लोग साथ हम सब कौशा सेंस के लिए मगर ऐसा वादा भी हमको चाहिए कि यह कभी नहीं होगा तुबारा ऐसा लोग से जो मैटा करते हैं करते हैं